आवला हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है और डॉक्टर तो रिकेमेंट हमेशा करते हैं कि एक आवला हमी रोज खाना चाहिए तो आज मैं आपके लिए लिख कर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आवला अचार की रेसेपी ये अचार ब करतन में पानी करम करेंगे और उसके उपर हम छनी रख देंगे और छनी के अंदर हम आवले को इस तरह से रख देंगे और ढगकर 10-15 मिनट के लिए हम स्टीम करेंगे 5-7 मिनट हो चुके हैं तो हम क्या करेंगे आवले को हम पलट लेंगे यानि इस तरह से हम उपर नीचे आवले को कर लेंगे ताकि सभी आवले अच्छ से पक जाए तो बस पलटने के बाद में हम फिर से ढग देंगे और थोड़ी देर के लिए हम इसे और पका लेंगे लगबक 10-15 मिनाट हो चुके हैं तो चलिए आवले को चेक कर लेते हैं आप फोक की हेल्प से या तो चापू क की हल्प से इस तरह से दपा के देख ले तो अब हम कैस बन कर देंगे और ठंडा होनी देंगे तो यह देखे आवले पुरी तरह से ठंडे हो गए हैं तो बस इस तरह से हम आवले की एक एक कली निकालती जाएंगे और इसके अंदर की जो गुटली है उसे निकालकर एक हो जाता है तो जब भी आप आवले का अचार बनाएना तो पानी के अंदर बॉइल बिल्कुल भी नहीं करें इस आवले को थोड़ी तेर के लिए हम दूप में रखतेंगे आवले के अचार को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च यहा जादा मिर्च का यूज नहीं किया है अगर आपको मिर्च जादा डालनी है तो आप इसके कॉंटिटी बढ़ा भी सकते हैं तो चली अचार के लिए हम मसाला तैयार कर लेते हैं तो पैंके अंदर हम डालेंगे साबुत धनिया तीन बड़ा चमच और सौफ टाल देंगे दो अब तक हमें इसे भून लेना है तो यह देखे मसालों में से खुश्बू आने लगी है और चटकने भी लगे हैं तो इसी स्टेज पर हम क्या करेंगे गैस बंद कर देंगे और इस मसालों को हम निकाल लेंगे बड़ी सी प्लेट में और ठंडा होने देंगे इन सुखे मसा मसालों को दरदरा पीशना है मैंने यहाँ पर मसाले को कोट्स में चलाते हुए इसतरह से दरदरा कीश लिया हैं तो यहाँ पर मसाले का फाइन पाउडर बिल्कुल भी नहीं बनाएँ है तो चलिए इसे हम एक तरफ रख देते हैं यहाँ पर मैंने बाॉल लिया है और डाल देंगे आदा चममच हल्दी पाउड़र डालने से अचार की bishop बढ़ जाती है लाल्मेच पाउडर डाल देंगे से यहां सबäv चमम ला लेना है, जैसे ही सबी अच्छ mix हो जाए तो बस बावल के अंदर हम डाल देंगे पिसा हुआ मसाला जो हमने roast करके पिसा था ना उसे हम डाल कर अच्छे से मिला लेंगे तो ये देखिए अचार का जो मसाला है हमारा बन के तयार हो गया है बहुत ही simple मसालों का यूज किया है तो चलि हम एक चमच और नमक डाल देते हैं और नमक डाल कर अच्छे से मिला लेंगे तो ये देखिए अचार का मसाला हमारा बन के तयार हो गया है तो चलि हम अचार के लिए तेल गरम कर लेते हैं तो यहाँ पर पैन के अंदर हम डाल देंगे सरसो का तेल एक कप सरसो के तेल को हम अच्छे से गरम होने देंगे और गरम होने के बात में गैस बन कर देंगे सरसो के तेल से अचार का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है तो इस तेल को हम मसाले के अंदर डाल देंगे और अच्छे से हम मिला लेंगे तो ये दिखे हमारा अचार का जो मसाला है पुरी तरह से टैयार हो गया है अगर आपको आवले का अचार खटा मिठा पसंद है तो आप इसके अंदर गुड़ भी डाल सकते हैं तो चलिए अब हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च जो हम रख सकते हैं एक घंटे के लिए तो आवले की कलियों को भी हम मसाले के अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे तो ये देखे आवला और हरी मिर्च का अचार हमारा बनके त्यार हो गया है इंसेंट अचार है और आपको इसकी लाइफ बढ़ानी है तो आप इसके करने के पहले आप कुछ बातों का जरूर द्यान रखें सबसे पहले काज के बरतन को आप पानी से अच्छे से दो लें और फिर कप्रे से अच्छे से साफ कर लें और साफ करने के बाद में ही आप अचार को उसके अंदर डालें जब इस तरह से आप काज के बरतन में अचार डालेंगे न तो अच्छार जल्दी खराब नहीं होगा और इसकी लाइफ भी जादा रहेगी मेरी रेसेपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं तो अगली मुलाकात होगी नई रेसेपी के साथ में